फ्रेंड्स मांसूनों या सर्दियां क्रिस्पी और गर्मा गर्म पकॉड़े खाना सभी को पसंद होता है लेकिन पकॉड़े में तोड़ा सा ओयल ज्यादा लगता है इसके थोड़ी सी टेंशन लगती है अगर उतने ही और उतने ही टेस्टी पकॉड़े हम लोगों को एकदम पकॉड़े बनाने के लिए मैंने ले लिए चार कच्चे आलू अलो को तुड़ा सा अलग तरीकी सो बालेंगे उसके लिए एक पैन लिया और उसमें डाल दिया थोड़ा सा पानी और यह आलू रख दिये हमें अलों को सिफ 50% कूड़े पूरी तरह से कूड़े नहीं करना ह पैन कर दगन लगा कर हम इसे पांच मिनट तक पका लेंगे आप चाहिए तो पेशे कुगर में भी पका सकते हैं बस एक ही सीटी लगाए और यह मैंने लिया है एक कप जितना बेसन और अब इसमें डाले कुछ बेसिक से मसाले सबसे पहले डाला टेस्ट के हिसाब से नमक ए हर्फटी स्पून डालेंगे फल्दी पाॉडर गोल बनने के लिए मैंने लिया है पानी 5 इसमें तीन कप पानी ल गिगा दो कफो हम पानी डालेंगे और एक कप ड़लेंगे हम बटर मिल्च लेकिन एकक पाणी डल कर अचे से मेक्स कर लेंगे जिसे लंश वगिना बने अग अगर आपके पास खट्टा देए तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं जिससे जो पकोड़े बनेंगे बहुत ही टेस्टी बनेंगे इसमें सारे फ्लेवर राइंगे और लिजे घोल बन करते हैं दस प्यंट के लिए राइस्टो ने छोड़ देते हैं और इस जो हमने ड्रके बने जरूर करें और वास उसके बात थोड़े प्रैशर से हम आलू को इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे जिससे इस पर जो लच्ची आएंगे यानि जो ग्रेट होकर नीचे आलू आएगे काफी इस तरीके के आएगे जो हमारे जो पकॉड़े पनेंगे उसमें बहु पकाने की तयारी और उसके लिए गैस ओन करी उसके ओपर कड़ाई रही और कड़ाई में डालेंगे एक टेबल स्पून जितना कुकिंग ऑईल बहुत सदा ऑईल ना डालें और जैसे ऑईल गरम उसके नदर डालें हाफ टीस्पून मस्टरड शीट और यह लिए दो हरी अच्छे से चटक चुकी है और यह मैने लिए 2 टिबल स्पून करश कर लिया है मतर कची है इसे भी एक नेट पका लेते हैं और लेजे मतर भी अच्छे से पख चुकी है अब हम इसमें डाल देंगे वह बैसन का बैटर जिसे हमने अच्छे से तयार करके रखाता और वह बाल आया हमने डाल दिये यह कद्दुकस किये हुए आलू और आलू ड़नने के बाद आप एकदम सौफ्ट हास से इसे उल्टे पठले क्योंकि इसमें जो आलू के लच्छे हैं वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और तुड़ा अलग सा भी टेस्ट करते हैं वैसे त सबस्टrets हो चुद्दुकस करते हैं यह और यह जाना तeg pane झाल जूद्ख आतिन लिया इसटी में वेलगते हुए बशक्तै के रहनłeं ऐसे कि अधरिक पास तीन नहीं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं में आप इसे किसी प्लेट बगu बीजमा सकते हैं अबस अच्छसे सेब ह होना चाहिए और तिकनस रखेंगे हम इसकी करीब एक से सवा इंच की बहुत ज़्यदा पतले पतले पीस ना करें वरना अगले प्रोसेस में तूटने का डर रहे और लिए बिल्कुल अच्छे से से अच्छे से अच्छे से अच्छे से बाद एक नाइफ लिया और नाइफ से इस तरीके से हम इसकी बर्षपी जैसी काट लेंगे और बहुत चुटे चुटे पीस नहीं काटेंगे थोड़े अच्छे से बड़े बड़े क्योंकि हम बर्षपी नहीं बना रहे हैं हम तो नाश्टा बना रहे हैं और लिजे यह सबी पीस अच्छे से कर चुके और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बढ़िया सैट हुए है और उसके बाद बारिये इन्हें सेलो फ्राइ करने की उसके देखे लिए और पर एक पैन रखा और पैन में हम डाल देंगे दो से तीन टिबल स्पून जितना कोगिंग ऑल आप चाहिए तो बस इससे जिस समय आप तैयार है आप इससे लग सकते हैं और जब कभी गयस ट्राइए आपको गरम घरम खाना हो पस आप उसी समय से सैलो फ्र प्राउं कर लेंगे और देखे कलर बहुत ही बढ़ी बढ़ी है है हाफ को कालू लिया था इसलिए और बहुत ही काम एक जॉप करते हैं बस जैसे अच्छा कलर आया डिशाओट कर लेंगे यह बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट से हैं खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे एक बैच और सिग्या इसे भी डिशाओट कर लेते हैं और यह लिजिए बहुत ही टेस्टी बहुत ही क्रिस्पी हमारी एकदम अलग तरीकी के पकोड़े कटलेट आप नाम कुछ भी दे सकते हैं बनकर तयार हो चुके हैं और देखिए उपरी आप लोगों को कैसी लगी वीजियो को लाइक कर दें फ्राइं फ्राइं में शेयर कर दें चैनल ने पहली बार आई हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें अगर पुरा ने है तो उसके लिए थांक्यू साथ ही एक घंटी का निशान आता है उसे भी प्रैस कर दें उसे प्राइब कर दें पुरार आता है